दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं desh rojana के डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। haryana vidhansabha chunav नज़दीक है और चुनाव को लेकर लोगों के बीच जो सबसे प्रमुख चर्चा है वो ये है कि भैया टिकट किसको मिलेगा। चुनाव के लिए जब राजनीतिक दल तैयारी करते हैं तो सबसे पहले पॉलिटिशियन के लिए होता है कि उनका टिकट तय हो, तो राजनीतिक दल देखते हैं कि उनके प्रत्याशी तय हों। राजनीतिक दल ये देखते हैं कि जिस चेहरे पर वो दाव खेलने जा रहे हैं वो कितना कामयाब होगा और इसी कसौटी पर कसे जाते हैं चुनाव लड़ने के इच्छुक नेता। तमाम प्रकार के रायशुमारी होती हैं, तमाम प्रकार के सर्वे होते हैं और उनके बाद में एक निष्कर्ष पर पहुंचती हैं पॉलिटिकल पार्टी कि किसको चेहरा बनाया जाए। और उस सब के पीछे जनता की राय, जो मैंने आपको बताया रायशुमारी और सर्वे, हालांकि वो कितने सटीक होते हैं, कितना उन पे ग्राउंड वर्क किया जाता है और या वो हवा हवाई होते हैं, इस तरफ जाए बिना मैं आपसे सीधे सीधे एक सवाल पर आ रहा हूं और एक मुद्दे पर आ रहा हूं कि आखिर पॉलिटिकल पार्टीज़ की जो तैयारी होती है vidhan sabha chunav, lok sabha chunav, इन सब को लेकर के वो किस प्रकार की होती है और चेहरा मोहरा कितना मायने रखता है। अगर चेहरे मोहरे की बात करें तो चुनाव मैदान के अंदर दोस्तों तीन चीज़ काम करती हैं, एक कैंडिडेट का फेस, दूसरा पार्टी का फेस और फिर उसके बाद में पार्टी की हवा। जिसकी भी हवा कम होगी उसकी हवा निकल जाती है। और राजनीति के अंदर एक बात हमेशा कही जाती है कि किसकी हवा चलेगी किसकी निकलेगी, ये काफ़ी हद तक तय करता है कि चेहरे मोहरे कौन होंगे। किसी राजनीतिक दल की अगर अच्छी हवा होती है और उसके कैंडिडेट्स में कहीं प्रत्याशी चयन में कहीं कमी रह जाए तो फिर बात बिगड़ जाती है। और आपको मैं बताता चलूं कि तमाम राजनेता हमेशा चुनाव के बाद, चुनाव के दौरान और चुनाव के परिणाम आने के बाद कहा भी करते हैं कि अमुक नेता को टिकट मिलता तो ठीक होता, अमुक होता तो ठीक होता, और ये होता तो वो होता, वो होता तो ये होता। लेकिन मैं आपको जो बता रहा हूं कि चुनाव की तैयारियों को लेकर जो पार्टी का आंतरिक सर्वे होता है उस पर बहुत गंभीरता से मनन चिंतन गहन मंथन किया जाता है। और इस वीडियो में मैं आपके साथ एक उस मुद्दे को लेकर के हूं, यानी कि haryana की औद्योगिक नगरी फरीदाबाद, और फरीदाबाद के लिए आखिर congress आला कमान के मन में चल क्या रहा है। वो फरीदाबाद जहां पर कि लोकसभा चुनाव में लोकसभा चुनाव में फरीदाबाद की एक पृथला विधानसभा को छोड़ दें, क्योंकि पृथला विधानसभा मैंने आपसे पहले कई बार कहा है कि मैं तो उसको पलवल का हिस्सा मानता हूं, वो रूरल इलाका है, पूरी तरह से पूरी तरह ग्रामीण है।
बाकी फरीदाबाद की पांच विधानसभा सीटों पर कांग्रेस के कैंडिडेट लोकसभा चुनाव में पिछड़ गए थे बुरी तरह से। हर विधानसभा सीट में, चाहे वो बल्लभगढ़ थी, चाहे वो एनआईटी थी, चाहे वो बड़खल थी, चाहे वो तिगांव थी, चाहे वो फरीदाबाद 89, यानी कि इन पांच विधानसभा सीटों पर महेंद्र प्रताप जी चुनाव में बुरी तरह पिछड़े थे। कहीं तीस हज़ार, कहीं पैंतीस हज़ार, कहीं चालीस हज़ार, कहीं पैंतालीस हज़ार, इस ये रेशो रहा था चुनाव हारने का उन इन विधानसभा सीटों पर। एक पृथला विधानसभा जरूर थी जिसका मैंने आपसे कह रहा हूं, हालांकि वो टेक्निकल रूप से तो फरीदाबाद में गिनी जाती है, लेकिन भौगोलिक रूप से देखें तो वो बजाय शहरी के बजाय ग्रामीण जिला यानी कि पलवल में ज़्यादा लगती है। लेकिन मैं आपसे चर्चा करूंगा इसमें छहों विधानसभा सीटों को लेकर के कि आखिर कांग्रेस के मन में चल क्या रहा है और कांग्रेस क्या कर सकती है, कौन से नेता को कैंडिडेट बना सकती है। आपसे ज़्यादा पहेलियां ना बुझाते हुए मैं सीधे सीधे कहूं तो फरीदाबाद की हम शुरुआत तिगांव विधानसभा से कर लेते हैं। तिगांव विधानसभा सीट जहां पर कि 2014 में एक बार कांग्रेस जीतने में सफल रही। परिसीमन के बाद यानी कि 2009 के चुनाव में पहली बार अस्तित्व में आई थी तिगांव विधानसभा सीट। तीन वहां पे अब तक चुनाव हो चुके हैं। 2009 में वहां पर कृष्णपाल गुर्जर जीते थे बतौर बीजेपी कैंडिडेट। 2019 में वहां पर राजेश नागर जीते बतौर बीजेपी कैंडिडेट और एक बार कांग्रेस जीती बीच में 2014 में ललित नागर चुनाव जीते, विधायक बन गए कांग्रेस कैंडिडेट के तौर पर। अगर अब बात करें कांग्रेस कैंडिडेट पर किसकी लॉटरी लग सकती है, किसको टिकट मिल सकता है, तो हालांकि ललित नागर का नाम सुनाई पड़ता है, ललित नागर के बारे में आपको लोग चर्चा करते भी मिलेंगे, लेकिन राजनीतिक सोर्स मेरे ऐसा कुछ ऐसा बता रहे हैं कि ललित नागर की टिकट को खतरा हो सकता है इस विधानसभा चुनाव के अंदर। जो 2024 का विधानसभा चुनाव है इसमें, क्योंकि ललित नागर की जो पार्टी के अंदर जो मैं आपको बताऊं कि उनकी जो से थी मुख्य, वो कहीं कमज़ोर हुई है। ललित नागर को रॉबर्ट वाड्रा और गांधी परिवार के नज़दीकियों में माना जाता था, लेकिन वहाँ अब डेंट लग चुका है, वहाँ अब डेंट लगा है। हालांकि ललित नागर पर तमाम प्रकार के एजेंसीज की कार्रवाई भी हुई, रॉबर्ट वाड्रा के साथ और गांधी परिवार के साथ नाम जुड़ा होने के चलते, या वो लैंड डील जो लैंड स्कैम जो भी थे उसके अंदर कितना स्कैम था, नहीं था, क्या था क्या नहीं था, उनमें उन पर भी एक्शन हुए, कार्रवाई हुई, छापेमारी हुई। लेकिन राजनीतिक हवाएं बताती हैं कि वो रिश्ता जो पुराना था वो अब वो रहा नहीं और उसके अंदर डेंट लग चुका है। दूसरी बात, यहाँ से लोकसभा चुनाव में टिकट मिला था महेंद्र प्रताप जी को। महेंद्र प्रताप जी के चुनाव एक दो दिन तो ललित नागर जी ने ठीक ठाक संभाला और बाद में राजनीतिक हवाएं कहती हैं कि वहां कुछ गड़बड़ हो गई थी। अब आजकल ललित नागर को जो मुख्य सहारा है वो एकमात्र सहारा है हुड्डा साहब का, दीपेंद्र हुड्डा, भूपेंद्र हुड्डा। जो कांग्रेस आला कमान का था वो वहां पर कहीं डेंट लग चुका है।
इस लिहाज से वहाँ पर एक और नया नाम चर्चाओं में है और मेरी कांग्रेस के एक बड़े पदाधिकारी से, राष्ट्रीय स्तर के पदाधिकारी से मेरी आज सुबह बात भी हो रही थी, तो वो भी बता रहे थे और उसके अंदर जो एक नया नाम निकल के आया वो है रोहित नागर, यशपाल नागर के बेटे, युवा नेता हैं रोहित नागर। और यशपाल नागर फरीदाबाद लोकसभा से कांग्रेस की टिकट के दावेदार रहे हैं। यशपाल नागर भी तैयारी करते रहे हैं 2014 में भी और 2019 में भी। हालांकि 2024 में तो उनका नाम कम चला, लेकिन 14 और 19 में उन्होंने खूब तैयारी की। लाव लश्कर लेकर के वो होडल से, करमन बॉर्डर से लेकर और बदरपुर बॉर्डर तक घुमा करते थे। रोहित नागर की बताते हैं, जो कभी ललित नागर साहब की थी, वो आज स्थान रोहित नागर ले चुके हैं कांग्रेस के ऊपर वाले हिस्से में। तो मैं आपको बताता चलूं कि इन दोनों नेताओं में, ललित नागर और रोहित नागर में कड़ा प्रतिस्पर्धा होगी, कड़ा मुकाबला होगा टिकट के लिए, और रोहित नागर उसमें अव्वल रह सकते हैं। अगर मैं आपसे अगली विधानसभा की बात करूं तो फिर फरीदाबाद की बात कर लेते हैं। फरीदाबाद 89, फरीदाबाद 89 पर भी कांग्रेस एक बार चुनाव जीती परिसीमन के बाद, 2009 के बाद जो जो पहला चुनाव हुआ, 2007 में परिसीमन के बाद 2009, 2014 और 19 जो तीन चुनाव हुए, 2009 में यहाँ पर आनंद कौशिक विधायक बने कांग्रेस के टिकट पर। 2014 में यहाँ से विधायक बने भारतीय जनता पार्टी से विपुल गोयल और 2019 में यहाँ से विधायक बने भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर नरेंद्र गुप्ता। और यहाँ आते आते जो लखन सिंगला कांग्रेस के कैंडिडेट थे 2019 के चुनाव में, वो दूसरे स्थान पर रहे। 2014 के चुनाव में यहाँ पर आनंद कौशिक ही थे, वो पिछड़ गए थे विपुल गोयल से। अब अगर कांग्रेस कैंडिडेट की बात करें तो ललित नागर वहाँ पर मजबूती के साथ दिखाई पड़ते हैं। हुड्डा साहब का उनको आशीर्वाद है, चौधरी उदयभान का उनको आशीर्वाद है और उनके साथ सहयोग से लगता है कि ललित लखन सिंगला सबसे ऊपर हैं। लेकिन यहाँ पर आगे चलते हैं तो फिर लखन सिंगला को चुनौती देने के लिए बलजीत कौशिक हैं। बलजीत कौशिक कुमारी सैलजा गुट से हैं। यहाँ एक चीज़ और आ जाती है दोस्तों कि फरीदाबाद विधानसभा सीट जो है ये शहरी विधानसभा सीट है और इसको पंजाबी बाहुल्य माना जाता है। यहाँ पर पंजाबी नेता को कोई टिकट नहीं मिला और पिछले दिनों कांग्रेस के ही नेता करण सिंह दलाल ने पंजाबी कार्ड खेल करके फरीदाबाद की सीट की राजनीति को गरमा दिया, इसके साथ बड़खल की सीट को। अभी बात फरीदाबाद की, तो फरीदाबाद इस विधानसभा सीट पर कांग्रेस की तरफ से करण सिंह दलाल ने जो कहा और उसके बाद में तमाम राजनीतिक दलों में बात चल रही है, तो क्या अगर वो होता है तो फिर क्या होगा। लेकिन इस सबके बावजूद भी अगर माने तो अभी लखन सिंगला ऑन ग्राउंड ऊपर दिखाई देते हैं और सब कैंडिडेट से। हालांकि मैंने आपको नाम बताया कि बलजीत कौशिक का अगर पंजाबी चेहरे की बात करें तो फिर यहाँ पे और करण सिंह दलाल का नाम लें तो यहाँ पर उन्होंने संचित कोहली का एक नाम चला, एक यहाँ पर तनिंदर टंडन का हो सकता है, ये तीन चार नाम और भी हैं जिनके नाम यहाँ चलाए गए। बसंत विरमानी का नाम भी यहाँ लिया जा सकता है, पूर्व डिप्टी मेयर रहे हैं, कांग्रेस के ही हैं और कांग्रेस से वो भी तैयारी कर रहे हैं। अब की बार बता रहे हैं उन्होंने कांग्रेस के लिए आवेदन भी किया है। तो इसमें आप माने कि अगर पंजाबी चेहरे की बात आती है तो फिर किस पर दाव हो, बसंत विरमानी हो या जो दलाल साहब कह रहे हैं, और या फिर कोई नया चेहरा ढूंढा जाए। लेकिन अगर बात आएगी तो फिर लखन सिंगला यहाँ मुझे मजबूत यूँ दिखाई पड़ते हैं कि पिछले चुनाव में जो 2019 का विधानसभा चुनाव हुआ, लखन सिंगला चुनाव तो हारे लेकिन मुकाबला उन्होंने वहाँ काफ़ी हद तक किया और लगभग बीस बाईस हज़ार वोट से वो चुनाव उसमें हार गए। इसके साथ बात 2024 को भी जोड़ेंगे तो 2024 का जो अभी हाल ही में लोकसभा चुनाव हुआ, ये लखन सिंगला भी दावा करते हैं और अगर आंकड़े देखें तो फिर यह सामने आता है कि क्योंकि फरीदाबाद जो है 89 वो कंप्लीट शहरी सेक्टर्स वाली सीट है, लेकिन इसके बावजूद जो वहाँ पे मार्जिन था, जो मार्जिन रहा कृष्णपाल गुर्जर की जीत का और महेंद्र प्रताप जी के हारने का, जो महेंद्र प्रताप जी को वोट मिले वो अन्य सीटों के मुकाबले गैप ऑफ मार्जिन कम था, हार का मार्जिन कम था। इसलिए लखन सिंगला वो भी कहते हैं कि मैंने यहाँ मेहनत की है तो वो यहाँ पर मुझे अव्वल नजर आते हैं। अगर अगली विधानसभा की सीट की आपसे बात कर लें तो फिर एनआईटी की बात कर लेंगे। एनआईटी में नीरज शर्मा आजकल विधायक हैं। नीरज शर्मा इकलौते विधायक हैं कांग्रेस के जो फरीदाबाद लोकसभा की नौ की नौ सीटों में से जीत करके आए इकलौते विधायक। नीरज शर्मा लोकसभा चुनाव में भी महेंद्र प्रताप जी के साथ दिखाई पड़ते थे, लेकिन जो लोकसभा चुनाव हुआ उस चुनाव के अंदर बहुत बड़ा डेंट लगा महेंद्र प्रताप जी को। एनआईटी विधानसभा सीट से महेंद्र प्रताप चालीस बयालीस हजार वोटों से ज़्यादा के वोट अंतर से हार गए चुनाव को। और इसे माने तो ये नीरज शर्मा की साख पर भी सवाल है, क्योंकि वो पूरी तरह से उनका चुनाव संभाले हुए थे। अब अगर बात कर लेते हैं तो एनआईटी में और कौन फिर, तो कांग्रेस की टिकट के लिए पिछले दिनों यहाँ पर अवतार सिंह भड़ाना का नाम बहुत चला। अवतार सिंह भड़ाना पिछले कई दिनों से सक्रिय भी दिखाई पड़ते हैं और चर्चा है कि अवतार सिंह भड़ाना भी दावेदारी कर रहे हैं अपनी एनआईटी को लेकर के। पिछले दिनों मैंने आपको एक वीडियो शेयर किया था, उसमें बताया भी था कि अवतार सिंह भड़ाना उन गांवों के अंदर जा रहे हैं जहां उनका मिलना जुलना है और एनआईटी के उन गांवों में जहां पर भड़ाना, क्योंकि भड़ाना से वोट ही ज़्यादा हैं, तो यहाँ वो भी नज़र रखे हुए हैं। अगर एक और नाम कहें तो फिर यहाँ पर एक नाम आ जाता है जगन डागर का। जगन डागर नगर निगम के पार्षद रहे हैं और वो भी फरीदाबाद की एनआईटी सीट पर अपनी ताल ठोकते हैं। हालांकि नाम और भी कई हो सकते हैं, लेकिन अगर आप देखें तो यहाँ पर फिर नीरज शर्मा सिटिंग विधायक है, सिटिंग गेटिंग का फॉर्मूला भी हुआ करता है और उस हालात में चुनाव जीते जब कांग्रेस की स्थिति अच्छी नहीं थी, इकलौते विधायक बने। लेकिन अगर उनके सामने अवतार सिंह भड़ाना आते हैं और उनको समर्थन महेंद्र प्रताप जी का मिलता है तो फिर देखना होगा कि मुकाबला कड़ा हो जाएगा। लेकिन मुझे जो लगता है कि ये दो नाम ज़्यादा प्रमुखता से रहेंगे, नीरज शर्मा एंड अवतार सिंह भड़ाना। तो ये दो नाम प्रमुखता से रहेंगे, नीरज शर्मा और अवतार सिंह भड़ाना। अगर अगली विधानसभा की बात करें तो फिर बड़खल विधानसभा सीट। बड़खल विधानसभा सीट से कांग्रेस एक बार चुनाव जीती 2009 में, चौधरी महेंद्र प्रताप यहां से विधायक का चुनाव जीते। 2014 और 2019 दोनों चुनाव यहां पर सीमा त्रिखा जीत गई भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट के तौर पर। और उस चुनाव के अंदर 2014 में महेंद्र प्रताप जी को टिकट था, वो चुनाव हार गए, और 2019 में विजय प्रताप उनके बेटे को टिकट था, विजय प्रताप भी चुनाव हार गए। एक शिगुफा जो मैंने आपसे कहा कि पिछले दिनों यहाँ भी छोड़ा गया, करण सिंह दलाल यहाँ के लिए, बड़खल के लिए भी कहते हैं कि ये पंजाबी सीट है, पंजाबी समाज की यहाँ पर दावेदारी है। वैसे आपको बताता चलूँ तो बड़खल विधानसभा में पंजाबी मतदाताओं की संख्या लगभग एक लाख से ज़्यादा, एक लाख पंद्रह बीस हज़ार तक बताई जाती है, लोग जो कहते हैं। उस स्थिति में तो फिर ये पंजाबी सीट बनती है, लेकिन कांग्रेस से जो दावेदारी कर रहे हैं, अब चर्चाओं में एक नाम है दोस्तों नया, वो नाम है कि क्या विजय प्रताप जी की जगह अब की बार, यानी कि चौधरी महेंद्र प्रताप के बेटे विजय प्रताप की जगह क्या चौधरी महेंद्र प्रताप की पुत्र वधू विजय प्रताप जी की धर्मपत्नी के लिए कांग्रेस कैंडिडेट के तौर पर आगे किया जा सकता है। जहां तक पंजाबी चेहरे की बात है तो वो इसको भी पूरा करती हैं, विजय प्रताप जी की धर्मपत्नी। हालांकि ये बात अभी बड़े सोर्सों से नहीं निकली, लेकिन कहीं ना कहीं दबी कुचली बात ये राजनीतिक गलियारों में चर्चा में ज़रूर है। अभी पिछले दिनों जब फरीदाबाद आए दीपेंद्र हुड्डा अपनी हिसाब किताब मांगने वाली यात्रा को लेकर के, तो उसमें विजय प्रताप जी बहुत अव्वल दर्जे पर, अव्वल नंबर पर उनके साथ आगे आगे रहे, कदम ताल साथ कर रहे थे। हालांकि यहाँ भी जब पंजाबियत की बात, पंजाबी कैंडिडेट की बात आई तो कई नेताओं ने जो पंजाबी समाज के अपने दावेदारी की हुई है, लेकिन मैं आपको ये ज़रूर बताता चलूँ कि मुझे कोई ऐसा नाम नज़र नहीं आ रहा कि जिसको एज ए कैंडिडेट इतनी जल्दी जिस पर मंथन किया जा सके, चाहे वो भारत अरोड़ा हैं, चाहे वो भुवनेश धींगड़ा के भाई हैं जो योगेश धींगड़ा, भुवनेश धींगड़ा पूर्व पार्षद थे यहाँ से नगर निगम के स्वर्गीय भुवनेश धींगड़ा, उनके भाई भी एक बार पार्षद रहे हैं, योगेश भी। इसके साथ साथ वहाँ पे तीन चार नाम और भी हैं पंजाबी समाज के जिनके नाम चलते हैं। लेकिन बात आ जाती है कि वो चेहरा और मोहरा वो ज़रूरी जो होता है, उन चेहरों के अंदर चेहरे तो सामने हैं, लेकिन क्या वो ताकत वो वाली बन सकती है उनके अंदर कि वो विधानसभा चुनाव में दावेदारी कर सकें, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी से आप लगभग तय मान करके चलें कि सीमा त्रिखा वहां से मजबूत कैंडिडेट हैं। उसके बाद में कई नाम हैं, लगभग डेढ़ दर्जन लोगों ने अप्लाई किया और उनमें बड़ी संख्या में पंजाबी नेता हैं, चाहे वो धनेश अदलखा हैं, चाहे वो उसके अंदर राजीव जेतली हैं, चाहे वो उसके अंदर और भी कई सारे नाम हैं जो टिकट की दावेदारी कर रहे हैं फरीदाबाद बड़खल विधानसभा सीट के लिए। पंजाबी समाज के और बहुत सारे नाम हैं, राजन मुथरेजा हैं और भी कई नाम हैं। लेकिन ये ज़रूर है कि यहाँ पर जो नंबर एक पे चलता है वो बीजेपी से। हालांकि मैं बात आपसे चर्चा कांग्रेस से कर रहा हूं तो कांग्रेस पर वापस आ जाते हैं, इसलिए अगर कांग्रेस कैंडिडेट की बात करें तो यहाँ पर विजय प्रताप के मुकाबले में वो जो वो पंजाबी समाज का कोई नेता नज़र आता नहीं। इस लिहाज से देखें तो विजय प्रताप, और अगर कोई ऐसी बात आ जाती है तो फिर विजय प्रताप की धर्मपत्नी भी कैंडिडेट हो सकती हैं। अगली विधानसभा की बात करूं तो आपसे बात कर लेते हैं बल्लभगढ़ की। बल्लभगढ़ के विधानसभा क्षेत्र में भी कई नाम हैं जो नाम चल रहे हैं। उनके अंदर आप अगर देखें तो ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी की यूथ की सचिव हैं पराग शर्मा, पूर्व विधायक रहे हैं बल्लभगढ़ से योगेश शर्मा उनकी बेटी हैं। और मैं आपको बताता चलूं कि पराग शर्मा का नाम आप नोट कर लें कि उनका नाम बहुत गंभीरता से लिया जा रहा है। मेरी एक, मैंने आपको जो बताया कि आज कांग्रेस के एक बड़े पदाधिकारी से मेरी आज दिन में काफ़ी बहुत देर चर्चा हुई, तो उन्होंने भी पराग शर्मा के नाम को कहा कि पराग शर्मा का नाम हो सकता है बल्लभगढ़ विधानसभा सीट के लिए, क्योंकि लगातार यहाँ से मूलचंद शर्मा दो बार विधायक हैं और यहाँ से ब्राह्मण नेता कई बार विधायक बनते रहे। जो ब्राह्मण नेता विधायक बने उनमें योगेश शर्मा का नाम मैंने आपको बताया है, यहाँ पर आनंद शर्मा विधायक बने, यहाँ चुनाव लड़ने के लिए रामविलास शर्मा भी आए। और जो मूलचंद शर्मा जो हैं, मूलचंद शर्मा उन्नीस सौ सत्तासी में योगेश शर्मा जो पराग शर्मा के पिता हैं योगेश शर्मा जी, वो विधायक थे और उस समय उनके निजी सहायक, सचिव सहायक के रूप में, सहयोगी के रूप में काम किया करते थे आज के परिवहन मंत्री पंडित मूलचंद शर्मा। इसलिए पराग शर्मा का नाम बड़ी गंभीरता से लिया जा रहा है यहाँ पर। बाकी और नामों में जो आ जाते हैं अगर नाम, तो फिर यहाँ पर शारदा राठौर हैं, दो बार की विधायक, लेकिन 2014 और 2019 के चुनाव में जो शारदा राठौर का जो राजनीति का फलसफा था वो उनको कहीं बैकफुट पर डालता है। 2014 के चुनाव में शारदा राठौर कभी हाँ कभी ना में रह गई और कभी बीजेपी के दरवाजे पर कभी कांग्रेस के दरवाजे पर, ये सब चलता रहा। और स्थिति ये रही कि नामांकन की अंतिम तिथि आने तक उनको भारतीय जनता पार्टी से उम्मीदें रहीं, लेकिन बीजेपी ने पंडित मूलचंद शर्मा को कैंडिडेट बनाया और शारदा राठौर देखती रह गई। 2019 के चुनाव से पहले शारदा राठौर ने पलवल के अंदर मनोहर लाल जी के सामने भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर ली। उनको उम्मीद तब थी कि शायद टिकट मिले, लेकिन हुआ नहीं।
बाद में शारदा राठौर को यह भी था कि शायद भारतीय जनता पार्टी की सरकार में उनको कोई लाभ का पद मिल जाए, वो भी हो ना सका। और इसके बाद में कहते हैं कि जो लौट के घर को आए तो शारदा जी वापस अपने घर में उन्होंने एंट्री की और बल्लभगढ़ से अब की बार वो फिर से दावेदारी कर रही हैं, उनके बोर्ड बोर्ड आप देख सकते हैं। तो दूसरा दावेदारी शारदा राठौर की हुई। तीसरे यहाँ पर दावेदारी कर रहे हैं दीपक चौधरी, यहाँ के जो पार्षद थे पहले आज़ाद, पिछली बार उन्होंने चुनाव भी लड़ा और बीस हज़ार के आसपास वोट लिए, वो भी तैयारी कर रहे हैं। दीपक चौधरी कुमारी सैलजा गुट से हैं। पराग शर्मा का हुड्डा साहब गुट में भी हैं और उनका असर अपना खुद सीधे सीधे कांग्रेस आला कमान में भी दखल है, उनकी अपनी वहाँ पर हनक है, पकड़ है। आगे आ जाते हैं तो फिर एक और नाम आ जाता है वहाँ पर गिरीश भारद्वाज का। नाम तो और भी बहुत सारे हैं। गिरीश भारद्वाज का नाम करण सिंह दलाल चलाते हैं, उनकी साइड से रहे हैं वो कैंडिडेट। अब बात ही आ जाती है कि कौन कैंडिडेट हो, कौन सा चेहरा हो। क्या भारतीय जनता पार्टी के मुकाबले यहाँ कांग्रेस भी अब की बार कोई ब्राह्मण चेहरे को लेकर के आए, ये बात भी चलती है। अगर ऐसा होता है तो फिर क्या पराग शर्मा सूटेबल कैंडिडेट है? क्योंकि जो उनका प्रोफाइल है वो प्रोफाइल उनको रिच करता है, उनको हैवी बनाता है विधानसभा चुनाव की दावेदारी के लिए। और इस लिहाज से जो मैंने आपको बताया भी सही कि मेरी एक कांग्रेस के बड़े नेता से बात हो रही थी, उसमें भी पराग शर्मा का नाम प्रमुखता से आया। तो आप मान करके चलें कि टिकट की दावेदारों में, हालांकि नाम तो मैंने आपको चार बताए, लेकिन पराग शर्मा नंबर अव्वल दिखाई देती हैं इसमें। अगर अगली बात करें तो फिर पृथला विधानसभा की है। हालांकि हमने आपसे कहा कि पृथला को मैं जोड़ता हूं पलवल ज़िले में, लेकिन टेक्निकल रूप से फरीदाबाद है तो फरीदाबाद की बात कर ही रहे हैं। पृथला विधानसभा में कांग्रेस एक बार चुनाव जीती 2009 में, चौधरी रघुवीर सिंह तेवतिया रघुवीरा चुनाव में उसमें विधायक बने थे। 2014 और 2019 दोनों चुनाव रघुवीरा ही कैंडिडेट थे और वो दो बार वो चुनाव हार गए। अब हालांकि ये बहुत चर्चाएं हैं इस बात की कि जो कांग्रेस में दो बार कैंडिडेट हारे हैं उसमें क्या, लेकिन जो ग्राउंड पे रिपोर्ट आ रही है वो रघुवीर सिंह तेवतिया के फेवर की ज़्यादा है, यानी कि रघुवीर सिंह तेवतिया के बारे में लोग ज़्यादा बात करते हैं। अब उसके बाद अगर कहीं ऐसा होता है कि दो बार वाला जो चाबुक चलता है कि जो दो बार चुनाव हार गए उनको टिकट नहीं, तो फिर कौन? तो उस श्रेणी में यहाँ कई नाम हैं। और अगर मैं आपको सीरियल वाइज बताता चलूँ तो उस श्रेणी में यहाँ पर हेम चौधरी का नाम आ जाता है, हेम डागर का, उनका नाम भी नंबर अच्छे नंबरों में है, भूपेंद्र सिंह हुड्डा की टीम में है वो भी। यहाँ पर और आगे चलें तो फिर यहाँ पर धर्म चौधरी का नाम भी है, यहाँ पर आगे चलते हैं तो सतबीर डागर का नाम भी है, आगे चलते हैं तो नीतू मान भी, कई नाम है। लेकिन जो दो प्रमुख नाम है, पहला और दूसरा अगर कहें तो रघुवीर सिंह तेवतिया और फिर हेम डागर।
तो ये फरीदाबाद जिले की छह विधानसभा सीटें जहां पर कि कांग्रेस के कैंडिडेट किन पर मोहर लग सकती है, वो मैंने आपसे जिक्र किया। आपको एक बार फिर दोहरा दें कि तिगांव विधानसभा के लिए रोहित नागर नंबर वन और नंबर टू ललित नागर। अगर आते हैं उसके बाद में फरीदाबाद तो नंबर वन लखन सिंगला और नंबर टू कोई पंजाबी कैंडिडेट हो सकता है। नंबर तीन अगर आते हैं तो हम बड़खल विधानसभा पे, यहाँ पर विजय प्रताप और विजय प्रताप की धर्मपत्नी, मुझे तो ये दोनों लगते हैं, इसके अलावा मुझे कोई और नाम दिखाई पड़ता नहीं खास कोई। अगर अगली विधानसभा में आते हैं बल्लभगढ़ तो यहाँ पर पराग शर्मा और फिर उसके बाद में शारदा राठौर। अगर अगली विधानसभा पर आते हैं तो फिर फरीदाबाद एनआईटी, यहाँ पर नीरज शर्मा और फिर अवतार सिंह भड़ाना। और अगर पृथला की बात करते हैं तो रघुवीर सिंह तेवतिया और हेम डागर। ये मैंने आपको हर विधानसभा सीट पर दो दो नाम बताए। आपको क्या लगता है, आप हमारी बात से कितने सहमत हैं? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।